Hello everyone, this is Priya Verma, MPPSC 2017 rank 4 and साथ ही मैंने मुख्य परीक्षा में टॉप किया है। इसके पहले वाले लेसन में हमने मिडाइवल तक की बात कर ली थी History के syllabus की, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले प्लीज़ आप वो देख लीजिए और इसमें हम उसके आगे वाला जो syllabus है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं।
तो देखिए, हम यहाँ तक की बात कर चुके थे मुगल तक की। इसमें मैं आपको कुछ चीज़ें और बता देती हूँ। मुगल जो, मुगल काल में जितनी भी जो व्यवस्थाएँ चल रही थी, जैसे कि जो सैन्य व्यवस्था में मनसबदारी की प्रथा चलती थी, तो उसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद जो विद्रोह हुए हैं मुगल काल में, जैसे मुख्यतः जो औरंगजेब के काल में जो विद्रोह हुए हैं वो भी आपको देखने हैं इसमें। और उसके बाद ये मिश्रित संस्कृति वाला पूरा सेक्शन आपको देखना है। और इस तरह से आपको मुगल काल का पतन कैसे हुआ है ये चीज देखते हुए मुगल काल को फिर खत्म कर देना है। उसके बाद हम आ जाएँगे ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था एवं समाज पर प्रभाव। तो ये तो एक पूरा क्वेश्चन आपको तैयार करना है कि जब ब्रिटिश शासन हमारे यहाँ पर आया तो हमारी अर्थव्यवस्था और समाज पर क्या प्रभाव पड़े। तो ये तो एक डिटेल में आप 15 मार्कर के लिए क्वेश्चन तैयार करके अलग से रखिए ही सही। उसके बाद देखिए यहाँ लिखा है कि ब्रिटिश भारत के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया, कृषक एवं आदिवासियों का विद्रोह। तो यहाँ पर विभिन्न किसान जो आंदोलन हुए हैं, विद्रोह हुए हैं और आदिवासी जो विद्रोह हुए हैं उनके बारे में यहाँ पर पूछा गया है। तो उसके बारे में आपको यहाँ पर जितने भी हुए हैं उनके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल में आपको पढ़ना है। जैसे कि जो भी किसान आंदोलन हुए हैं, नील विद्रोह, पाबना विद्रोह, दक्कन का उपद्रव और पंजाब में जो कृषक आंदोलन हुआ था, असम में जो कृषक आंदोलन हुआ था, चंपारण सत्याग्रह और खेड़ा सत्याग्रह, मालाबार का मोपला, बारदोली सत्याग्रह। तो इस तरीके से आपको ये कृषक वाले जितने भी हैं सबको सेपरेटली 6 मार्कर में तैयार करके रखना है। उसके बाद जो आदिवासी विद्रोह हुए थे उसके जैसे कि खोंड विद्रोह, बस्तर का भील विद्रोह, मुंडा विद्रोह, खासी विद्रोह, तो ये जो जनजाति वाले आदिवासी जो विद्रोह हुए थे उसके बारे में भी आपको पढ़ना है। उसके बाद देखिए लाइन लिखिए, प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन संग्राम, मतलब यहाँ पर 1857 की क्रांति की बात की जा रही है। तो 1857 की क्रांति की शुरुआत कैसे हुई, क्या कारण रहे उसके शुरुआत होने के, फिर असफल होने के पीछे क्या कारण रहे और इस क्रांति का क्या परिणाम आया। तो इस तरीके से ये वाला जो सेक्शन है उसको पूरी तरह अच्छे से आप लॉन्ग में प्रिपेयर करके रखिए। उसके बाद आपको बताना है भारतीय पुनर्जागरण, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन एवं इसके नेतृत्वकर्ता, और विशेषकर यहाँ लिखा है ब्रैकेट में मध्य प्रदेश के विशेष संदर्भ में। तो यहाँ पर पहले तो भारतीय पुनर्जागरण कैसे हुआ वो बताना है और कौन-कौन से यहाँ पर दार्शनिकों ने और जो भी हमारे यहाँ के जो महापुरुष थे जिन्होंने इसमें अपना पार्टिसिपेशन दिया है, जैसे कि ब्रह्म समाज हुआ, आर्य समाज हुआ, या फिर प्रार्थना समाज हुआ, थियोसोफिकल सोसाइटी हुई, या फिर रामकृष्ण मिशन हुआ, और जो विभिन्न इनके जो जैसे स्वामी विवेकानंद के बारे में इसमें से अंदर से पूछ सकते हैं, या वेद समाज, या और भी दूसरे जितने भी सारे इसके अंदर आएँगे तो उनको भी आपको तैयार करके रखना है और उनको, इनको जिसने इस्टेब्लिश किया है उनके बारे में भी आपको तैयार करके रखना है। उसके बाद राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, तो राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में जितने भी शुरू से लेकर जब 1905 से शुरू होकर उन्नीस जब तक कि हमको आज़ादी नहीं मिल गई, उस दौरान जो जो भी घटनाक्रम हुए हैं उसको लाइन बाय लाइन आपको तैयार करना है। तो जैसे कि बंगाल विभाजन से लेकर सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर खेड़ा सत्याग्रह या जो भी बीच में पूना पूना पैक्ट जो भी आएगा बीच में, उनको सबको आपको तैयार करके सिक्स मार्कर में रखना है। अब उनको आप तैयार कैसे करेंगे, तो उनको जैसे कि आपने कोई सा भी एक आंदोलन लिया तो आप उसमें लिखेंगे सबसे पहले कि वो है क्या, सबसे पहले उसको लिखें क्या है, उसके बाद उसका शुरू होने का कारण क्या है, क्या कारण रहे उसके शुरुआत होने के, उसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य लिखेंगे। उसके बाद उसके कार्यक्रम किसने चालू किया वो लिख देंगे। उसके बाद उसमें क्या-क्या कार्यक्रम चलाए गए तो वो ज़्यादा लिखना है कि कौन-कौन से कार्यक्रम इस प्रोग्राम के तहत चलाए गए और उसके बाद वो सफल हुआ या नहीं हुआ वो बताना है और फिर उसका क्या परिणाम रहा। तो इस तरीके से यहाँ पर जितने भी आप स्वतंत्रता आंदोलन के लिए जितने भी जो इवेंट्स हुए हैं वो तैयार करेंगे तो वो इस तरीके से आपको तैयार करने हैं। उसके बाद यहाँ लिखा है इसके नेतृत्वकर्ता, मतलब जो जो भी मेन लीडर्स हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि महात्मा गांधी हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए या सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हो गए, तो जितने भी लीडर्स हुए हैं और स्पेशली कुछ विमेंस के आपको याद रखने हैं तो इन, उनके बारे में भी आप तैयार करके रखिए इसको। उसके बाद यहाँ लिखा है कि मध्य प्रदेश के विशेष संदर्भ में, मतलब कि जो जो आंदोलन इनमें से मध्य प्रदेश में हुए हैं या फिर जो ऐसे आंदोलन जो सिर्फ मध्य प्रदेश में हुए हैं तो वो भी आपको लिखना है यहाँ पर, तो वो चीज़ भी आपको तैयार करना है। तो ये इस तरीके से आपका ये वाली लाइन पूरा आपका बताता है मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में। उसके बाद आता है गणतंत्र के रूप में भारत का उदय, राज्यों का पुनर्गठन, मध्य प्रदेश का गठन और स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात के प्रमुख घटनाक्रम। तो देखिए गणतंत्र के रूप में भारत का उदय कैसे हुआ, कैसे हमको आज़ादी मिली, कैसे फिर हमने विभिन्न रियासतों को मिलाकर हमारे भारत देश का निर्माण किया, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई, क्या-क्या घटनाक्रम रहे, तो उन सब के बारे में यहाँ पर अपने को बताना है कि कैसे हमने एक भारत का, एक सशक्त भारत का निर्माण यहाँ पर किया और कौन-कौन ने वहाँ पर योगदान दिया है। तो ये एक क्वेश्चन यहाँ पर आपको प्रिपेयर करना है। फिर राज्यों का पुनर्गठन, तो राज्यों का पुनर्गठन कैसे हुआ उसकी पूरी प्रोसेस आपको लिखनी है।
मध्य प्रदेश का गठन कैसे हुआ, क्योंकि हम एमपी का दे रहे हैं, एमपी में दे रहे हैं, तो इसलिए मध्य प्रदेश का गठन का जो प्रोसेस जो आपने एमपी वाले सेक्शन में पढ़ा होगा तो वो चीज़ यहाँ पर पूरा डिस्क्राइब करके लिखना है। उसके बाद 1947 के बाद क्या-क्या प्रमुख घटनाक्रम हुए हैं वो सारे आपको लिखने हैं, जितने भी अभी तक हुए हैं टिल नाउ, जो जो घटनाक्रम बड़े-बड़े हुए हैं उनका सबका आपके पास लिखा हुआ एक प्रॉपर होना चाहिए। उसके बाद ये जो पूरी लाइन है ये पूरे मध्य प्रदेश से संबंधित है। यहाँ की भारतीय सांस्कृतिक विरासत, प्राचीन काल से आधुनिक काल तक विभिन्न कला प्रारूप, साहित्य। देखो यहाँ पर जो लिखा है उसमें साहित्य जो लिखा है तो यहाँ पर साहित्यकार जितने भी हुए हैं उन्होंने कौन-कौन सी बुक्स लिखी है और उनका क्या योगदान रहा है, उनकी भाषा शैली क्या रही है, उनकी विशेषता क्या रही है, ये ज़्यादा यहाँ पर ये वाला जो क्वेश्चन है साहित्य वाला एक क्वेश्चन तो पूछा ही पूछा जाता है, तो ये तो तैयार यहाँ से करना ही है। उसके बाद जो मध्य प्रदेश से जैसे जो आप ये पूरा हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें कोई राजा जैसे मध्य प्रदेश से अगर बिलोंग करता है या उसने मध्य प्रदेश में कोई ज़्यादा योगदान दिया है तो उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना और उसको ज़्यादा, जैसे राजा भोज तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है और याद करना है। जैसे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य तो वो एमपी से रिलेटेड है तो उनका करना है, देवी अहिल्याबाई और ऐसे अलग-अलग, ठीक है। उसके बाद भारत में विश्व धरोहर स्थल, तो मुख्यतः देखिए भारत के तो नहीं पूछे जाते हैं, तो मुख्यतः तीन जो विश्व धरोहर स्थल है जो कि एमपी में है, तो आप वो अच्छे से याद करिए और बाकी सब देख लीजिए सिर्फ कि कितने हैं, कौन-कौन से हैं, नेचुरल कौन से हैं और मैनमेड कौन से हैं, डिवाइड कर लीजिए, देख लीजिएगा। और ये वाला जो क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में पर्यटन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका भी एक पूरा क्वेश्चन आप तैयार कीजिए। जो पर्यटन है उसको डिफरेंट सेक्शन में आप डिवाइड कर दीजिए कि यहाँ पर गुफाएं कौन-कौन सी हैं, यहाँ पर प्राकृतिक स्थल कौन से हैं, यहाँ पर महल कौन-कौन से बने हुए हैं, किले कितने हैं, तो इस तरीके से अलग-अलग सेक्शन में डिवाइड करके सब अपने एक-एक पेज में इसको बढ़िया से तैयार करके अभी से रख लीजिए। तो इस तरीके से आपका हिस्ट्री का जो पेपर है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसमें देखिए मुख्यतः जो जैसे हमने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो हमें पढ़नी है वो ये है कि जैसे हमने भारतीय पुनर्जागरण पढ़ा तो इसमें एक स्पेशल क्वेश्चन आ, आ सकता है कि इसमें महिलाओं के क्या योगदान रहे हैं, तो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन में महिलाओं का क्या योगदान रहा है, तो उसमें आपको पूरा पूरा महिलाओं से संबंधित बताना पड़ेगा, या फिर महिलाओं के लिए उस समय क्या-क्या किया गया, तो महिलाओं के लिए जिन पुरुषों ने भी काम किया है तो उनके बारे में भी आपको बताना पड़ेगा। तो एक यहाँ से एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आप तैयार कर सकते हैं।